Radhe Radhe everyone, how are you all? I hope that you all are fine and doing well. Welcome to my another new cooking blog. आज मैं फिर से हाज़िर हो गई हूँ एक healthy, tasty and colourful recipe लेके। देखिए आज मेरे बास्केट में कितने सारे कलर्स के वेजिटेबल्स हैं। देखने से ही खाने का मन कर रहा है ना? तो चलिए इन्हीं वेजिटेबल्स से आज हम कुछ बनाएंगे। एक्चुअली आज मैं जो बनाने जा रही हूँ वो है एक नॉर्मल बेसिक सी recipe veg Manchurian, means Manchurian balls को आज हम स्पेशली बनाना सीखेंगे। बनाना सीखेंगे इन द सेंस बनाते तो सब हैं और बहुत अच्छा बनाते हैं, लेकिन मैं जिस तरीके से बनाऊंगी उसमें ना हम कम क्वांटिटी में कॉर्नफ्लोर और मैदा इन सब चीज़ों का यूज़ करेंगे और हमारे जो बॉल्स होंगे वो उसमें वेजीज ज़्यादा होंगे और खाने में बिल्कुल वेजिटेबल वेजिटेबल रखेंगे। मीन्स हम बहुत ज़्यादा कॉर्नफ्लोर या फिर मैदा का यूज़ नहीं करेंगे इसमें। तो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने वेजिटेबल्स में से कैबेज को कट कर लिया। इस तरीके से मैं रफली चॉप करूँगी और उसे मैं चॉपर में डाल के कर लूँगी चॉप। एक्चुअली हम हाथों से भी काट सकते हैं या हम मिक्सर में भी इसे रुक रुक कर चलाएंगे तो भी ये दरदरा कट हो जाएगा, लेकिन मुझे चॉपर वाला ही ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए मैं चॉपर में चॉप कर रही हूँ। और चॉपर में करने से क्या होता है ना कि जल्दी जल्दी हो भी जाता है, तो मैं इसी वजह से चॉपर का यूज़ कर रही हूँ। और आप मंचूरियन बॉल्स बनाएं उसमें कैबेज ना हो ऐसा तो हो नहीं सकता, इसलिए जब भी हम मंचूरियन बॉल्स बनाएं उसमें सबसे ज़्यादा क्वांटिटी अगर किसी वेजिटेबल की होगी तो वो है कैबेज। बंद गोभी की मात्रा सबसे ज़्यादा रहती है, तो मैं सबसे पहले बंद गोभी को ही काट रही हूँ। एक्चुअली अगर बहुत टाइट वाली बंद गोभी हो ना तो आप आधा भी लेंगे तो चलेगा, लेकिन ये वाली जो बंद गोभी थी ना ये बिल्कुल दिख रहे हैं आप लोग खुली खुली सी है, हल्की वाली, तो इसमें मैंने आधा से थोड़ा सा ज़्यादा लिया है, लेकिन ये बंद गोभी छोटी साइज़ की थी और ऊपर से बिल्कुल हल्की वाली थी, इसके जो पत्ते थे वो खुले खुले थे, टाइट नहीं थे। तो बंद गोभी को मैंने काट लिया है। और यहाँ पर ना मैंने देसी छोटे छोटे वाले गाजर लिए हैं, तीन बिल्कुल छोटे हैं ये, तो उन्हें मैं रफली चॉप करके यहाँ पर डाल रही हूँ। देखिए इस तरीके से डालना है, आप कैसे भी रफली चॉप कर लें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हमारा जो चॉपर है वो तो उसे अच्छे से चॉप करेगा ही। उसके बाद कुछ बीन्स थे मेरे पास, फ्रेंच बीन्स, तो उन्हें भी मैंने काट लिया। सारे वेजिटेबल्स को मैंने पहले से ही धोकर और इस बास्केट में रखा था ताकि इसका एक्सेसिव वाटर स्ट्रेन हो जाए, क्योंकि मंचूरियन में वैसे भी हमें पानी की मात्रा कम चाहिए। और इन सभी वेजिटेबल्स को मैंने अच्छे से चॉप कर लिया और डाल दिया बोल में। अब मैं डाल रही हूँ नमक। नमक ना हमें थोड़ा सा ज़्यादा चढ़ा हुआ डालना है, क्योंकि बाद में हम इस इन सब्जियों के साथ और भी इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे तो उस टाइम हम सॉल्ट का यूज़ नहीं करेंगे और सॉल्ट डालने के बाद इनमें से बहुत सारा पानी भी निकलेगा। तो इस वजह से हमें इसमें थोड़ा सा चढ़ा हुआ नमक डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन इतनी क्वांटिटी में डालना है कि बाद में जब हम इसमें कॉर्नफ्लोर, मैदा या जो भी हम ऐड करेंगे उस टाइम हमें अलग से नमक ना डालना पड़े। तो नमक को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया, अब हम इसे ढक के रख देंगे। तो चलिए जब तक नमक सब्जियों के साथ अच्छे से मिक्स हो रहा है तब तक हम बाकी सारे कुछ वेजिटेबल्स की चॉपिंग कर लेते हैं। तो मैंने ना सोचा आज बहुत ज़्यादा कलरफुल बनाना है सब्ज़ी को, जिस वजह से मैंने red bell pepper, yellow bell pepper और कैप्सिकम ये सारा कुछ मैंने ले लिया। तो इन सभी चीज़ों को मैं काट रही हूँ, लेकिन ना हम बड़े-बड़े साइजेस में काटेंगे। देखिए इस तरीके से, बहुत ज़्यादा छोटा-छोटा हमें नहीं काटना है। अगर आप चाहें तो आप बिल्कुल छोटा-छोटा थोड़ा सा काट सकते हैं, वो जब हम स्टर फ्राई करेंगे वेजिटेबल्स को तब आप डाल सकते हैं। और ये देखिए, ये ना जो अभी बाज़ार में नए वाले एकदम हरे हरे प्याज और लहसुन आते हैं ना, वो मैंने एक एक लिया है। ये उसी के साग हैं जिन्हें मैंने धो लिया है। अब मैं इन्हें बिल्कुल फाइन चॉप कर रही हूँ। जब हम विंटर्स में वेजिटेबल्स बनाते हैं और उसमें हम स्प्रिंग अनियन या ग्रीन अनियन नहीं डालते हैं तो अच्छा नहीं लगता है। तो और लहसुन भी अगर आपको ताज़ा मिल जाए, उसका साग या उसका जो जड़ होता है जिस लहसुन को हम खाते हैं वो, तो उसे भी यूज़ करें तो सब्ज़ी का टेस्ट ना बहुत बढ़ जाता है। लेकिन ये बहुत स्लिपरी होता है, इसको ना आप हाथों से अच्छे से चॉप नहीं कर पाएंगे। इस वजह से मैं इस फ्रेश अनियन और लहसुन को भी मैंने चॉपर में चॉप कर लिया। आप लोग ग्राइंडर में कर सकते हैं रुक रुक में के चलाकर। और दो मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, उन्हें मैंने बड़ा बड़ा इस तरीके से कट किया है। और इसके जो लच्छे हैं लेयर्स, उन्हें मैं अलग कर रही हूँ। ऐसे अलग कर लेंगे ना तो जब हम सब्ज़ी बनाएंगे तो वो देखने में भी अच्छे लगेंगे और बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा कुक होने में। और मैंने यहाँ पर बहुत सारा अदरक और लहसुन उसे फाइनली चॉप किया है हाथों से। वेजिटेबल सारे कट हो चुके हैं। तो चलिए अब मंचूरियन बॉल्स के लिए जो वेजिटेबल हमने कट किए थे उनके साथ प्रोसेस शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक फ़ाइन कपड़ा लिया है सूती का और उसमें सारे वेजिटेबल्स को मैंने डाल दिए हैं और इस तरीके से उसका जो पानी है उसे हम बिल्कुल अच्छे से निचोड़ कर बाहर निकाल देंगे। जब हम पानी को निकाल देंगे ना, उसके बाद हम जब बॉल्स बनाएंगे तो हमारे बॉल्स बहुत अच्छे बनेंगे। देखिए कितना पानी निकला। बॉल्स में ना हम इस टाइम में ऐसे अगर हम करते हैं तो क्या होता है कि वेजिटेबल का जब हम बॉल्स बनाएंगे मंचूरियन बॉल्स, तो उसमें कम क्वांटिटी में हमें कॉर्नफ्लोर, मैदा या जो भी हम ऐड करेंगे वो कम क्वांटिटी में ऐड करना होगा। अगर पानी रहता है तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में ऐड करना होता है। तो अब सारा पानी मैंने निकाल लिया है। अब इसमें मैंने डाला फाइनली चॉप्ड अदरक और फाइनली चॉप्ड लहसुन। इसके साथ ही हम लोग जो फ्रेश वाला कट किए हैं ना अदरक सॉरी, लहसुन और प्याज का साग, वो भी मैं इसमें थोड़ा सा डाल रही हूँ। इसको मैंने पहले नहीं डाला था क्योंकि इससे अगर पानी निकाल देंगे तो फिर टेस्ट चला जाएगा। और ये है फ्रेश प्याज और लहसुन, जो नया वाला मार्केट में भी मिलता है ना, हरा हरा, वो जो मैंने अभी कट किया आपको दिखाया। अब मैंने इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच चावल का आटा, तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर और तीन चम्मच मैदा। कॉर्नफ्लावर जब हम डालेंगे ना और मैदा, ये चीज़ को बाइंड करने में ज़्यादा हेल्प करता है। इसके अलावा चावल का आटा ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, अदरवाइज़ छोड़ दें। और उसके साथ ही मैंने मिलाया यहाँ पर एक टीस्पून फ्रेश कुटी हुई लाल मिर्च, सॉरी काली मिर्च। ये काली मिर्च का पाउडर नहीं है, कुटा हुआ है दरदरा। और हम इन सब चीज़ों को वेजिटेबल्स के साथ मिक्स करेंगे, लेकिन हम पानी नहीं डालेंगे। इसी तरीके से मसलते हुए मिक्स करेंगे। और इस स्टेज में मैंने नमक बिल्कुल नहीं डाला है और ना ही पानी डाला है। मैं बिल्कुल मसल मसल कर इसे मिक्स कर रही हूँ। तो मिक्स मेरा हो चुका है। अब मैं इसके बॉल्स बनाऊँगी। तो आप जैसा चाहें वैसा बॉल्स बना सकते हैं। आप मिनी बॉल्स बना सकते हैं, मीडियम साइज़ बना सकते हैं या बिग भी बना सकते हैं। लेकिन जब हम बॉल्स बनाएँगे ना तो हमें थोड़ा सा इसे प्रेशर के साथ बॉल को बनाना होगा। और एक चीज़, जब आप बॉल्स बनाएं, अगर आपके वेजिटेबल्स में आपको लग रहा है कि नहीं मेरा कॉर्नफ्लोर बहुत ज़्यादा कम हो गया है या अच्छे से बाइंड नहीं हो रहा है, थोड़ा ड्राई नहीं लग रहा है हाथों में, तो आप थोड़ा सा और कॉर्नफ्लोर या मैदा या चावल का आटा इसमें ऐड कर लें। उससे क्या होगा ना कि हमारे बॉल्स टूटेंगे नहीं। तो इस तरीके से हम एक एक करके सारे बॉल्स को बना लेंगे। और साइज़ आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस साइज़ का बनाना चाहते हैं, लेकिन जब भी बॉल्स बनाएं थोड़ा हाथों से दबा कर बनाएं, अदरवाइज़ ऑयल में जाने के साथ साथ ही ये टूटने लगेंगे। और अगर कॉर्नफ्लोर कम लगे तो थोड़ा सा ऐड कर दें एक्स्ट्रा, जितना मैंने डाला उससे थोड़ा ज़्यादा। तो सारे बॉल्स मैंने बना लिए हैं वेजिटेबल्स के। मंचूरियन बॉल हमारे बन गए हैं और ऑयल में मैं डाल रही हूँ बॉल्स को। तो ऑयल देख लीजिए कितना गर्म है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, मीडियम गर्म है। और मैंने गैस को अभी लो में रखा हुआ है, गैस के फ्लेम को लो फ्लेम में करके ही आपको फ्राई करना है। और बॉल्स डालने के बाद लगभग एक मिनट तक बॉल्स को टच भी नहीं करना है। एक्चुअली अगर हम बहुत ज़्यादा कॉर्नफ्लोर डाल के करेंगे तो हम बॉल्स को टच तो क्या उठाकर फेंक भी सकते हैं, <laughs> लेकिन क्योंकि हम कम डाल रहे हैं कॉर्नफ्लोर या मैदा, इस वजह से हम बिल्कुल आहिस्ते से इसे टच करेंगे, वो भी एक मिनट बाद। देखिए बॉल्स हमारे फ्राई हो चुके हैं। आप चाहें तो थोड़ा सा और ज़्यादा इसको मतलब और ज़्यादा ब्राउनी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मुझे इतना ही पसंद है तो मैंने ये इतना ही फ्राई किया। तो बॉल्स फ्राई हो गए हैं और वही वाला ऑयल मैंने एक पैन में डाला जिसमें मैंने बॉल्स को फ्राई किए थे। और तेल चूँकि हमारा गर्म था तो उसी में मैंने डाल दिया सबसे पहले लहसुन और उसके बाद अदरक, दोनों ही फाइनली चॉप्ड हैं। उसी ऑयल में अगर हम खाना बनाते हैं ना, जिस ऑयल में हमने बॉल्स को फ्राई किए हैं, मंचूरियन बॉल्स को, तो वो और ज़्यादा टेस्टी लगता है। फिर आप प्याज, शिमला मिर्च, बेल पेपर्स, ये सारा कुछ इसमें डाल दें। गैस के फ्लेम को हम हाई ही रखेंगे, लो नहीं रखेंगे। और वो जो स्लरी अब हम एक बना रहे हैं, इसमें मैंने डाला है एक बड़े चम्मच का एक चम्मच कॉर्नफ्लोर, और जो पानी निकला था ना वेजिटेबल्स का, उसे हमने फेंका नहीं था, उसी पानी के साथ मैंने ये स्लरी बनाया। अब मैं इसमें डाल रही हूँ ये जो वेजिटेबल्स हैं, इसमें मैं डाल रही हूँ कुटी हुई काली मिर्च। जो काली मिर्च मैंने डाला था मैं मंचूरियन बॉल्स में, वही वाली। इसके बाद मैं इसमें सारे एक एक करके सारे सॉस ऐड कर रही हूँ। मैंने डार्क सोया सॉस का यूज़ किया है, आप जो भी चाहें वो सॉस यूज़ कर सकते हैं, नॉर्मल या डार्क। फिर red chilli sauce, tomato sauce और थोड़ा सा विनेगर। और उसके बाद थोड़े से हरे वाले प्याज और लहसुन के साग को मैंने डाला और जो स्लरी मैंने बनाई थी कॉर्नफ्लोर की वो डाली। अब मैं लगातार इसे चलाती रहूँगी, इसे छोड़ूँगी नहीं, अदरवाइज़ लम्स बन जाएंगे। तो हमें इसे चलाते रहना है। अगर आपको ग्रेवी नहीं चाहिए तो आप इसमें पानी और ना डालें, लेकिन अगर आपको ग्रेवी चाहिए तो आप पानी डालें। तो मैं ना डाल रही हूँ, लेकिन मैं वो सारा जो पानी निकला था वेजिटेबल्स का वही वाला डाल रही हूँ, एक्स्ट्रा अदर मैं नहीं डाल रही हूँ, जिसकी वजह से ना मैंने इसमें सॉल्ट नहीं डाला। और क्योंकि उस पानी में तो नमक था ही, लेकिन अगर आप लोग वो वाला पानी यूज़ नहीं कर रहे हैं तो आप लोग सॉल्ट डालेंगे। और मैंने इसके बाद जब इसमें उबाल आ गया, ग्रेवी पूरा बन गया, तो मैंने बॉल्स को भी इसमें डाल दिया। देखिए एक बॉल मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, कितना अच्छा पूरा वेजिटेबल वेजिटेबल दिख रहा है, कॉर्नफ्लोर या फिर मैदा कम दिख रहा है। तो मैंने इसमें सारा बॉल डाल दिया है, उबाल आ गया है। और ऊपर से मैंने थोड़ा सा वो फिर से हरा साग डाल दिया, प्याज और लहसुन का। और अब मैं गैस को ऑफ़ कर दूँगी। आप इन बॉल को, बॉल्स को स्टोर करके भी रख पाएंगे। मैं थोड़े ही बॉल्स के आज ग्रेवी में बॉल्स को डाल रही हूँ, बाकी सारे बॉल्स मैंने फ्राई करके रख दिए हैं, वो मैं कल भी यूज़ कर पाऊँगी। और ऐसा भी होता है कि आप बॉल्स बना के रख दें, ग्रेवी भी बना के रख दें, लेकिन ग्रेवी को में आप बॉल्स को ना डालें। जब आप खाना खाने बैठें उससे पहले डालें, क्योंकि ये गर्म-गर्म खाने में ही अच्छा लगता है।
मेरी आज की रेसिपी मेरे बेटे की फरमाइश पे थी, जिसकी वजह से मैंने किसी भी टाइप के चिली का यूज़ नहीं किया है। आप चाहें तो green chilli and red chilli flakes का यूज़ कर सकेंगे। Thank you very much everyone.